लगातार Bihar में कोरोना संक्रमण तेजी से फैल रहा है, जिसको लेकर Bihar में कोरोना संक्रमण पर काबू पाने के लिए जिला प्रशासन लगातार Covid-19 का उल्लंघन करने वाले के खिलाफ कड़ी कार्रवाई कर रही है। बीती रात गुरुवार की जिला प्रशासन की ने सड़कों पर अभियान चलाकर गाइडलाइन उल्लंघन करने वाले के खिलाफ कार्रवाई की है। आपको बता दें कि जिला प्रशासन अभियान पटना जंक्शन से शुरू होते हुए Maurya Lok Complex तक अंदर मौजूद दुकान चल रहे थे। इस दौरान शहर के सबसे नेम फेम मार्केट कहे जाने वाला मौर्या कॉम्प्लेक्स कुल तीन दुकानों को सील किया गया है। कार्रवाई के दौरान बाजार में मौजूद दुकानदारों के बीच हड़कंप मच गया। वह एक दूसरे को उस समय दुकान बंद करने की सलाह देते नजर आए। साथ ही प्रशासन अभियान चलाकर मास्क नहीं पहनने वाले दस लोगों को जुर्माना भी काटा। यह पूरा अभियान एसडीओ के नेतृत्व में चलाया गया। वहीं इस पूरे मामले की जानकारी कोतवाली थाना प्रभारी सुनील कुमार ने दी है। यह तस्वीर देखिए कि किस तरीके से पटना के नेम फेम कहे जाने वाला मौर्या कॉम्प्लेक्स में तीन दुकानों को सील की गई, तो वहीं दस लोगों को जुर्माना भी काटा गया, बिना मास्क पहने सड़क पर घूमते हुए नजर आए। ये तमाम चीजें जो है एसडीओ के नेतृत्व में की गई और पटना जंक्शन से लेकर मौर्या कॉम्प्लेक्स तक अभियान चलाया गया। क्या कुछ जानकारियां निकलकर सामने आ रही है वो हम आपको पहले सुनाते हैं कि पटना के कोतवाली थाने के प्रभारी सुनील सिंह ने इस पर क्या कुछ कहा तीन दुकान सील करने के बाद, वो हम आपको पहले सुनाते हैं।
कोरोना के पालन में हम लोगों ने अभी एसडीएम सर थे, law and order DSP sir थे और मैं था। पांच दुकानों को सील किया गया है जो कि कोरोना का पालन नहीं कर रहे थे नियमों का, और लगभग तीस व्यक्तियों को मास्क फाइन किया गया है जो मास्क नहीं पहने थे।
कहाँ कहाँ ये पूरा अभियान चला और किस तरह से?
ये अभियान भीटू से शुरू हुआ, स्टेशन रोड होते हुए मौर्या लोक तक चला।
जिला प्रशासन की टीम भी मौजूद थी क्या?
एसडीएम सर थे, एसडीएम पटना सदर।
तो आपने साफ तौर से सुना उनकी बातों को कि किस तरीके से उन्होंने कहा कि लगातार जिला प्रशासन के नेतृत्व में तीन दिनों तक महाअभियान चलाया जा रहा है Covid-19 को लेकर, और इसमें जो लोग भी अगर लापरवाही बरतेंगे उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी कानून के तहत। पल पल के अपडेट्स के लिए आप बने रहे The HD News के साथ और देखते रहें The HD News.